हलो एवरिवान वेलकम बैक टू दर वीडियो तो फ्रेंट्स आज की इस वीडियो में बताने वाला हूँ कि आप जो है एक पाउर बैंक किस तरह से बना ज़कते हैं और वह भी घर पे ही तो जानने के लिए इस वीडियो को देखते रहें और हाँ अगर आपने मेरे यूट्यूब चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो यार सब्सक्राइब कर लो तो चलिए फ्रेंट वीडियो सुरू करते हैं और हाँ इस वीडियो का जो है कोई भी पार्ट इसकी मत करना क्योंकि आर आदी अदूरी जानकारी अच्छ होती है सब्सक्राइब यहां पर देख सकते हैं यहां पर प्लस और माइनस का इंडिकेशन भी दिया हुआ है कि किस साइड प्लस और किस साइड माइनस है और उसके बाद आपको यहां पर एक पावर बैंक चार्जिंग मॉडियोल लेना है जो कि 30 रुपे में मिल जाता है औ और फिर उसके बाद आपको यहां पर क्या करना है यहां पर प्लस और माइनस का इंडिकेशन भी दिया हुआ है और यह सिंगल पोर्ट चार्जिंग मॉडियोल है और उसके बाद यहां पर मैं एक बाद टेस्ट करके देख लूँगा कि यह अच्छी तरह से वर्क कर रहा है और उसके बाद अब मैं इसको बनाना स्टार्ट कर दो लेकिन आपको यहां पर बता दूँ मैंने जो है पाइप की साइज जो काटी है वह इस बैटरी और चार्जिंग मॉडूल को लेके जो है एकदम पर्फेक्ट साइज में होता है मैंने उसके हिसाब से काटा है अगर आ यहां पर उसके बाद मैं यहां पर क्या करने वाला मैंने एक वाइट वायर लिया है और इसको जो है मैं बैटरी का जो है माइनस वाले पॉइंट मैं एड़ करूंगा यहां यहां पर आपको सुल्डरिंग करने से पहले बैटरी का जो है माइनस वाले जो यहां पर हो जहां कर दो पर तोड़ा सा फ़र् cuando appear क। मैं यहाँ पर थोड़ा सब च्रेंट कर दों गा की मैं जो हमारा मौडूल Rider चार्जिंग मॉडॉल उस पर जो मैं इस पर सोल्डर कर सकते हैं और उसके बाद यहां पर फ्रेंड में एक और बात बता दूँ अगर आप कोई बैटरी चाहिए तो आप पुराने लैप्टॉप की बैटरी से भी निकाल सकते हैं में काफ बनाते हैं जाने के लिए आपको वीडियो मेरे चैनल पर मिल जाएगी वहां पर आप देख जांके उस वीडियो को देख सकते हैं यहांपर मैंने सर्कल करके इक मार्किंग कर लिये उसके बाद DM कर लूँ गो के हिस आप से हैं यहां पर लीक्रापार आप देख सकते हैं- मैंने यहां पर यहां पर कर लिए को इस तरह से जैसा कि आप देख सकते हैं आपको जे पहले आरप पर पोट की लिए जूनः को पहले कंद कर लेना है उसके यहां पर इसको जय हां पर हमारी बैटरी और तो हमारा मॉडूल है उसको इस पावर बैंग में ढाल देना है यहां पर यहां पर मैंनेश तुछ लिय चीला था जो माइनस वाला वायर आप देखेंगे यहां पर जो वाइट वाला है क्योंकि वायर जो है इसके अंदर बैटरी के सात में पाइप के अंदर नहीं जा रहा थ क्योंकि वाइर जो है पिलस्ट को अटा दिया था और आपको यहां पर ध्यान लगना की प्लस और माइनस का वाइर है यहां आपर रहने के बाद इसको यहां पर मार्किंग करना के बाद यहां पर सरकल में कुछ इस तरह से कट लूंगा इंप्वांटरिण 스ट इस्टप पर फ परफेक्टली फिट नहीं होगा इसमें यहां पर दे सकते कि मैंने इसको जो है अच्छी तरह से लगा दिया है और उसके बाद मैं यहां पर एक जो फास्ट ब्लू होता है जो कि जल्दी सुख जाता है या फिर आप फेविक का भी यूज कर सकते हैं उसकी मदस से मैं इसको ज तरह से बंद कर दूंगा जैसा कि आप देख सकते हैं और उसके बाद मैं क्या करने माला हूं कि जो रिखमाल पेपर होता है यहां पर देखें को द्यान से तो आपको यहां पर लाइटिंग कुछ ज्यादा है इसके बज़े से आपको आपको यहां पर देख जाएगी इस पावर बैंक को मैंने इसलिए बनाया है क्योंकि मेरे पास एक ब्लुटूथ का हेड सेट तो इसको जहें बैटरी जहें छे से शयाड गंटे में डाउन हो जाती ति उसको चार जदी के लिए मैंने पर charging भी आप यहां को बन करके दिखाया है ताकि आपको इससकि आपको घंधी का दिखरे हो लेकिन इसको चार्ज करके दिखा देगा अब आपको 1 Post-zen to want to charge कर सकते हो फ्रेंवार यहां पर सिक्ते हैं tycker आप चाहिकिन उडिया मॉवाइल को ज्यादा नहीं अप्रोक्सिमेट 30-40 परसेंट चार्ज कर देगा अगर आपको यार वीडियो थोड़ी भी पसंद आ है तो यार प्लीज यार इस चैनल को सब्सक्राइब कर देना और इस वीडियो को एक लाइक ज़रूर कर देना मिलते हैं अगले वीडियो में और हां मैं ऐसी वीडियो बनाते रहता हूं चलिए बाइबाइबाइब